गुड मॉर्निंग बच्चों। हमने पहले रिप्रोडक्शन किया था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कितने टाइप का होता है? That is spore formation fragmentation and the budding आज हम करेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन ठीक है? इस लेक्चर में हम करेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में, जो एक टाइप का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही है। When a new plant is produce जब नया प्लांट बनता है from the vegetative parts of the plant किससे बनता है? वेजिटेटिव पार्ट से ही बनता है सच एज लीव्स जैसे कि किसी प्लांट के हम लीव्स को लीव्स को स्टेम को या रूट्स को अगर कहीं पर लगा देते हैं तो उससे हमारा नया प्लांट बन जाता है। इसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और प्रोपेगेशन वेजिटेटिव का मतलब है कि वेजिटेटिव पार्ट्स जो कौन से होते हैं? लीव्स स्टेम रूट्स ठीक है, हमने दो पार्ट्स पढ़े थे प्लांट के, एक वेजिटेटिव एक रिप्रोडक्टिव। तो वेजिटेटिव से जो रिप्रोडक्शन होगा उसको हम कहेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। और प्रोपेगेशन प्रोपेगेशन का मतलब एक से आगे प्रोपेगेट करना, आगे और ज़्यादा बढ़ना मतलब प्रोपेगेट होना। अब आता है पहला बाय रूट्स। ऐसे कौन कौन से प्लांट्स हैं जो रूट्स की हेल्प से नए प्लांट बनाते हैं? मतलब अगर हमने उनकी रूट्स को यूज़ करके कहीं पर नया प्लांट लगा दिया तो नया प्लांट आ जाएगा। सच एज स्वीट पोटैटो जैसे स्वीट पोटैटो जैसे शकरकंदी। Asparagus and dahlia are swollen due to storage of food in them ठीक है, उनका जो जो रूट है वो स्वॉलन मतलब फूला हुआ होता है, क्योंकि उनका जो खाने वाला पार्ट है वो कौन सा होता है? रूट ठीक है and of food in them उनके अंदर फ़ूड होता है। तो ये जो रूट्स हैं, इनके पास छोटे छोटे बर्ड्स निकले होते हैं। जैसे ये एस्पैरगस है, यहाँ पर ये छोटे छोटे बर्ड्स निकले हुए so when the swollen roots are planted जब इन रूट्स को हम सॉइल के अंदर लगाते हैं तो they grow into new plants वो नए प्लांट्स में ग्रो हो जाती हैं। ठीक है? अगला है by stem in some underground stem such as potato and ginger potato और जिंजर वैसे तो क्या होती हैं? These are the stem modified stem reproduction take place अब जो पोटैटो है वो क्या है? स्टेम का ही एक पार्ट है। मिलता वो ज़मीन के नीचे है, लेकिन it is a stem ठीक है? ऐसे ही जिंजर अदरक जो होती है।
तो जो पोटैटो है वो क्या होता है, स्वॉलन, जो स्टेम है वो अंडरग्राउंड स्वॉलन मतलब फूल जाती है और उसके अंदर खाना स्टोर होता है। मतलब खाना किस फॉर्म में स्टोर होता है? स्टार्च की फॉर्म में। It is also called potato tuber, इसको हम बोलते हैं पोटैटो ट्यूबर। पोटैटो ट्यूबर के ऊपर क्या होती है, छोटे छोटे बर्ड्स होते हैं, मतलब छोटे छोटे दाने से होते हैं। आपने कभी अपने घर पे भी देखा होगा, जैसे आलू जो है उसके ऊपर छोटे छोटे बर्ड्स निकले होते हैं, ठीक है, सर्कल में छोटे छोटे। So at that grow into the new plant. उन बर्ड से क्या होता है, उन पे फिर छोटी छोटी लीव्स आती हैं और नया प्लांट बन जाता है। If a cut potato with an eye on it is planted under the soil, अगर उस पर आई बनी हुई है, आई मतलब वो छोटा सा बर्ड अगर बना हुआ है और हमने उस पोटैटो को सॉइल के अंदर दबा दिया तो उससे क्या होगा, नया प्लांट ग्रो कर जाएगा। तो पोटैटो के अंदर हमने देखा कि पोटैटो जो जिससे नया प्लांट हमारा बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, पोटैटो ट्यूबर। अनियन, अनियन भी क्या है, एक टाइप की शूट होता है। जो पार्ट हम अनियन का खाते हैं वो शूट ही होता है, स्टेम का पार्ट होता है। It has a bulb with thick succulent leaves. उसके ऊपर क्या होती है, देखो कई बार बहुत दिनों तक अगर प्याज रखा हो तो उसके ऊपर इस तरह से लीव्स बन के आ जाती हैं। तो ये कैसी सक्यूलेंट और थिक लीव्स होती हैं। तो ऐसे बल्ब जिनके ऊपर ये अलग से ये थिक लीव्स आ जाती हैं और नीचे उनका मतलब जो प्याज है वो रहता है, अनियन जो रहता है, और उस अनियन को अगर आप मिट्टी में लगा देते हैं तो such bulbs are capable of producing, ऐसे बल्ब्स जिनके ऊपर ये लीव्स होती हैं वो बल्ब्स किस चीज़ के कैपेबल होते हैं, नया प्लांट बनाने के कैपेबल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is rhizome. Rhizome जो है वो भी अंडरग्राउंड स्टेम ही होती हैं, जिनकी जो लीव्स हैं वो कैसी होती हैं, स्केली, मतलब स्केल टाइप में लंबी लंबी होती हैं, ठीक है। और and buds and roots, stem, underground stem with underground stem होती है राइजोम, जो उसके पास क्या होती है, scaly leaves and scaly leaves, scaly leaves होती हैं, बड्स होते हैं and the roots. Ginger and turmeric are the example of such plant. Ginger और जो टर्मरिक है वो ऐसे ही प्लांट के क्या हैं एग्जाम्पल, वो किससे होते हैं, राइजोम से। अंडरग्राउंड स्टेम में जो है जिंजर और turmeric are the example of such plants.
In some plant such as Colocasia and Gladiolus reproduction take place with the help of swollen stem called the corms. ठीक है, कुछ प्लांट्स होते हैं जैसे कॉल्केसिया एंड ग्लेडियोलस ग्लैडियोलस उनमें जो रिप्रोडक्शन है वो कैसे होता है? उनकी स्वॉलन स्टेम से। स्वॉलन मतलब मतलब थोड़ी फूली हुई होती है स्टेम मोटी होती है उससे, और उसको हम बोलते हैं कॉम्स। ठीक है, अब आता है प्लांट सच एज ग्रासेस, जैसे कि ग्रास होती हैं, एंड द वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज, और जो वाइल्ड वाली स्ट्रॉबेरीज होती हैं वो भी कहाँ होती हैं? ग्रो अलोंग द ग्राउंड, वो ग्राउंड में साथ साथ ग्रो करती रहती हैं। ठीक है, उनमें क्या होता है, जैसे ये आपकी ग्रासेस हैं इस तरह से, ये आपकी ग्रास है पूरी लंबी, ठीक है, ये आपकी ग्रास की पत्तियाँ हैं, तो उनके अंदर इस तरह से आप जब इस ग्रास को उखाड़ोगे तो साथ में ये वाली ग्रास भी आ जाएगी। ठीक है, और फिर ये अंडरग्राउंड, ये इसकी रूट्स है इस तरह से। तो देखो ये आप क्या देख रहे हैं कि ये वाले पार्ट से ये ग्रास भी जुड़ी हुई है, ये ग्रास भी जुड़ी हुई है और ये ग्रास भी जुड़ी है। इसका मतलब ये जो पार्ट है, ये जो, ये इसीलिए ग्रास जो है ऐसे एक साथ साथ फैलती है, क्योंकि उस, उसमें क्या होते हैं, ये रनर्स होते हैं जो उसको ग्रो करने में हेल्प करते हैं। इसी के थ्रू हमारी जो ग्रास है वो पूरा फैल जाती है। ठीक है, so in these plant shoots develop from the sides which have buds. ठीक है, यहाँ पर मतलब छोटे छोटे बड्स आ जाते हैं और फिर ये लंबा होके फिर ये आगे नई ग्रासेस बना देती हैं। तो these side way extending shoots, देखो जैसे ये ऊपर तो शूट्स आ गई, ये अंडरग्राउंड शूट्स होती हैं थोड़ी सी, जो कि क्या करती हैं फिर, जो ये अंडरग्राउंड शूट्स हैं ये क्या करती हैं फिर हमारी नई ग्रास को डेवलप करती हैं। ठीक है, हम पोटैटो की एक्टिविटी भी करके देख सकते हैं जिसमें हमें पता लगेगा कि कैसे पोटैटो से नया प्लांट आता है। The onion bulb is not a stem. Onion का जो बल्ब है वो स्टेम नहीं है, stem modification but a shoot modification. ठीक है, शूट की मॉडिफिकेशन है। Stem in a bulb is represented by a small white discoid portion. जो अनियन का ऐसे ये अनियन जो बना होता है इस तरह से, तो इसमें से ऐसे पत्तियाँ निकली हुई हैं, तो यहाँ पर जो एक बीच में जो पार्ट होता है ना, यहाँ अनियन के बीच वाला जो सेंटर वाला पार्ट है वो सिर्फ एक स्टेम का पार्ट है, बाकी जो है वो क्या है, शूट है। ठीक है, small white discoid portion while the edible parts are the succulent leaves. और जो इसका एडिबल पार्ट होता है इधर वो क्या है, वो सकुलेंट लीव्स होती है।
ठीक है? तो take a potato with eye on it आपके घर में कोई भी पोटैटो होगा जिसपे छोटा सा बर्ड बना हुआ होगा, ठीक है? उसको आप ले लो और उस पोटैटो को फिर कट करके cut a potato in such a way उसको इस तरह से कट करो कि black eye remain on it कि उसके ऊपर आईज जो है, जो ब्लैक कलर का जो बर्ड सा बन गया है छोटा सा, जैसे कि ये हमारा पोटैटो है और उसके ऊपर इस तरह से एक छोटी सी बर्ड निकला हुआ है, ठीक है? तो इसको इस तरह से कट करेंगे कि आईज पे रह जाए और फिर हम इस पोटैटो को सॉइल में लगा देंगे, ठीक है? तो आफ्टर अ फ्यू डेज़ अगर हम उसको सही से उसको सॉइल सही से मिल रही है, उसको सही से वाटर मिल रहा है तो थोड़े टाइम बाद हम देखेंगे कि एक नया प्लांट डेवलप हो गया है, किसमें से? उस ट्यूबर में से। अब आता है लीव्स। लीव्स जो हैं, जो लीव्स हैं, generally leaves do not help a plant to reproduce. वैसे तो मतलब कोई भी प्लांट ऐसा नहीं होगा जिसकी लीव्स जो है उसको रिप्रोडक्शन करें, लेकिन फिर भी there is a one plant, कौन सा? Bryophyllum can reproduce by growing some plantlet from the notch present at the end of the leaf margin. Leaf का जो ये मार्जिन होता है, लीफ का मार्जिन मतलब ये हमारी लीफ है, इसका ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, इसका मार्जिन, ठीक है। तो इस मार्जिन के ऊपर से छोटी छोटी नई लीव्स निकल के आ जाती हैं, ठीक है। इस इन लीव्स को हम क्या बोलते हैं, प्लांटलेट्स। क्या बोलते हैं इनको, हम बोलते हैं प्लांटलेट्स। ये जो लीव्स यहाँ से आ रही हैं, ये वाला पोर्शन जो है, ठीक है, तो ये इसके मार्जिन पे से नई leaves from the notch, notch present होती हैं छोटी छोटी, जहाँ से नई लीव्स निकलती हैं और वो नई लीव्स से हमारे पास फिर धीरे धीरे नया प्लांट ग्रो होता है और वो फिर इस लीव से अलग हो जाता है, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, रिप्रोडक्शन जो है वो इम्पोर्टेंट है, किस लिए, ताकि लाइफ बनी रहे अर्थ के ऊपर। और उसके बाद प्लांट के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमने पढ़ा, जो कि कैसे होता है, by the budding, fragmentation, spore formation और वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। और वेजिटेटिव पार्ट्स कौन से हैं हमारे प्लांट्स के, रूट, स्टेम और लीव्स, ठीक है। तो ये ट्रैक योर प्रोग्रेस आप करना, फिर मैं आपको इसके बाद में इसके आंसर्स सेंड करूँगी।
चैप्टर पढ़ो और ट्रैक योर प्रोग्रेस की यहाँ पर वन वर्ड वन वर्ड जो भी है, जैसे कि अभी हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। Dash is the spore bearing structure on the leaves of the stem plants such as mosses and ferns. क्या होते हैं? स्पोरोफाइल्स और द स्पोरी. ठीक है। Dash is the underground stem with the scaly leaves and buds. Scaly leaves और बड्स किसके होते हैं? अभी हमने पढ़ा राइजोम। किसके होते हैं? राइजोम। रूट्स, जिंजर और टर्मरिक। ठीक है, राइजोम क्या है? अंडरग्राउंड स्टेम होती हैं जिनकी क्या होती है? Scaly leaves. The process by which yeast cells can multiply within a short span of a time is known as, उसको हम क्या बोलते हैं? The process that is called budding, क्योंकि ईस्ट पे क्या बनते हैं? छोटे-छोटे buds. The swollen stem of the plants such as Colocasia, Gladiolus are known as corms. ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं? अभी हमने यहाँ पढ़ा corms, C O R M S, corms. ठीक है, the sideway extending shoots of plants such as grasses and wild strawberries are known as, जो इस तरह से, अ, इधर से इधर तक रन करती हैं साइड में, तो वो रन करती है ना, मतलब यहाँ पे हमने, अ, अपना ग्रास उगा दिया, अब वो यहाँ रन करके इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Runner. It is an underground stem modified to store food, that is potato. It is an asexual reproductive unit surrounded by a tough coat for protection. It is an asexual reproductive unit, that is spore. Spore क्या है? Asexual reproductive unit होती है और उसकी कोट क्या होती है? Tough. Now, it is a process by which individual produce young ones or of their own kind. Reproduction, हम पढ़ ही रिप्रोडक्शन रहे हैं क्योंकि इससे क्या है, अपने जो यंग वंस हैं वो नए इंडिविजुअल्स पैदा करते हैं। It is a unicellular organism having small bird like projection growing from its body. Unicellular कौन, यूनिसेलुलर का मतलब एक सेल से बना हुआ, जिसके ऊपर having small bird like projection, उसके ऊपर क्या है, एक बर्ड लाइक प्रोजेक्शन बना हुआ है फ्रॉम जो उसकी बॉडी में से निकला हुआ है। तो वो क्या होता है, ईस्ट। ईस्ट के ऊपर क्या होता है, ये हमारा बर्ड, ये ईस्ट है और ईस्ट के ऊपर ये क्या है, छोटे छोटे बर्ड्स बने हुए हैं। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ईस्ट।
Now artificial vegetative reproduction हम अब जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हमने किया, वो एक्चुअली हम करते कैसे हैं? ठीक है, उसके तरीके। Plant can also propagate by some artificial method कुछ कुछ तो अभी जो हमने पढ़े कि हमने जो आ, आ, उसको पोटैटो को हमने क्या किया उसको हमने ग्रो कर दिया उसमें सॉइल में लगाकर। तो ये सब थे नेचुरल मेथड कि नेचुरली वो प्लांट ऐसे ही ग्रो करते हैं। पर कुछ प्लांट्स जो हैं हम उनको आर्टिफिशियली मतलब वैसे तो वो फ्लावर्स की हेल्प से रिप्रोड्यूस करते हैं लेकिन हम उनको आर्टिफिशियल मेथड से प्रोपेगेट करवा सकते हैं। ठीक है? सच मेथड्स जो ऐसे मेथड्स जो हैं, वो कौन यूज़ करता है? ऐसे मेथड्स फार्मर और गार्डनर्स यूज़ करते हैं, ताकि वो बहुत ज़्यादा प्लांट्स को ग्रो कर पाएँ। Growing plants through artificial method मतलब अब वैसे तो उनका नेचुरल मेथड अलग है, अगर हम उनको जंगल में या कहीं वैसे छोड़ देंगे और ग्रो करने के लिए तो वो अलग उनका टाइम लगेगा, अलग प्रोसेस होगा ग्रो करने का। लेकिन जो जल्दी उनको ग्रो करवाने के लिए फार्मर और गार्डनर्स जो हैं, वो आर्टिफिशियल मेथड्स यूज़ करते हैं, जिसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और artificial propagation. This is done to grow plants with desirable characteristics. इसमें क्या होता है? तो प्लांट्स के जो हमें कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए, मान लो हमें किसी फ्लावर का साइज़ बहुत पसंद है कि इस प्लांट्स के तो साइज़ इस प्लांट का जो फ्लावर है उसके साइज़ बहुत बड़े हैं, ठीक है, तो हमें वही वाला रोज़ वाला प्लांट लगाना है, हमें दूसरा नहीं चाहिए, तो हम सिर्फ उसी प्लांट की स्टेम काट के और लगा देंगे, तो उससे सारे के सारे वही सेम करेक्टर हमारे हमारे जो हमारे पास अब जो प्लांट बड़ा हो रहा है उसके पास भी वही करेक्टर्स रहेंगे। तो सम आर्टिफिशियल प्रोपेगेशन मेथड के बारे में अभी हम पढ़ेंगे। There is a three main methods, ठीक है, कौन कौन से? कटिंग, ग्राफ्टिंग एंड लेयरिंग, ठीक है, ये तीन मेथड हैं। Those are the very important जो अलग अलग मेथड्स हैं जिनकी हेल्प से हम आर्टिफिशियल प्रोपेगेशन करते हैं। In this method a piece of shoot, root और leaf can be use to grow a plant. ठीक है, इस कटिंग से क्या होता है, हमने शूट काट लिया, रूट काट लिया या लीफ का पोर्शन लिया और नया प्लांट ग्रो कर लिया, जैसे rose, sugar cane, bougainvillea that have nodes and internodes. In nodes और इंटरनोड्स क्या होते हैं ये देखो, ये है हमारी स्टेम, ठीक है, और आपने सबने ऑफ कोर्स गन्ना तो सबने खाया होगा, यहाँ पर ऐसे इस तरह से उसमें पार्ट्स होते हैं, ये पार्ट, फिर ये पार्ट, ये पार्ट, ठीक है। तो जो ये वाले जो पार्ट्स हैं जहाँ पर उसके एक पार्ट ख़त्म होता है, इस पूरे लंबे पार्ट को हम बोलते हैं इंटरनोड। दो, एक ये होती है नोड, ये भी है नोड। इन नोड्स के बीच वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, इंटरनोड्स, ठीक है। तो उनके नोड्स और इंटरनोड्स को अगर हम काट के कहीं और लगाते हैं तो हमारे पास क्या आता है, नया प्लांट बन जाता है। अगर हम उसको कैसे काटें, ऑब्लिकली। ऑब्लिकली का मतलब ये हमारी स्टेम है, this is our stem, और हमने इसको कैसे काट दिया, ऑब्लिकली। इस तरह से हमने इस पर कट लगा दिया, तो हमारे पास कैसी स्टेम आ जाएगी, इस तरह की स्टेम आ जाएगी। और इसको हम कहाँ लगा देंगे, सॉइल में लगा देंगे, ठीक है। So let us perform an activity to understand the method of artificial propagation by cutting. हमने कट कर लिया ब्रांच, रोज का प्लांट हमने कट किया, उसको रेगुलरली वाटर दिया सॉइल के अंदर लगा के, और हमारे पास नया प्लांट ग्रो हो जाएगा। ये आप लोग घर पे भी करके देख सकते हो। इन this method, अब आता है grafting. In this method the two parts of the plants are joined to grow together. आपके पास दो प्लांट हैं, उन दोनों प्लांट्स के आपके कुछ पार्ट्स को आपको ज्वाइन करना है, जो सेम प्लांट और डिफरेंट टाइप प्लांट्स कुछ भी हो सकते हैं। प्लांट्स जो है डिफरेंट टाइप के भी हो सकते हैं और सेम टाइप के भी। The plant that has well develop, इसमें क्या होता है, जिस प्लांट का आपको ऐसा लग रहा है ना कि भाई इसकी रूट्स तो बड़ी मजबूती से सॉइल में है, तो उसके हम ऊपर वाले पार्ट को हटा देंगे, ठीक है। जैसे कि इस वाले पार्ट को हमने इसकी रूट्स को देखा, ये तो बड़े बहुत लंबे टाइम से सॉइल में बड़े अच्छे से लगा हुआ है, तो हम इसका पर ऊपर वाले जो पोर्शन है वो अच्छा नहीं है, तो हमने ऊपर वाले पोर्शन को हटा दिया। अब ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये क्या है, stalk. The other part of the plant which is grafted, जो दूसरे प्लांट का ऊपर वाला पार्ट, स्टेम वाला पार्ट हम कहीं और से लेके आए हैं, किसी और प्लांट से, उसको हम बोलते हैं स्कायोन। और जिसकी रूट हम यूज कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं स्टॉक, ठीक है। तो it is the shoot of the plant, it is shoot of the plant. Scion क्या होता है, शूट, और स्टॉक क्या होता है, रूट वाला पार्ट। उसमें थोड़ी सी स्टेम भी होती है, सारा ही यूनियन की रूट वाला ही है बिल्कुल। अब हम दोनों पार्ट्स को क्या कर देंगे, ज्वाइन। स्कायोन और स्टॉक को किसी टिश्यू से या किसी उससे उसको थोड़े टाइम के लिए रैप रखेंगे, और थोड़े टाइम के बाद अपने आप जब ग्रोथ होगी प्लांट में तो वो नेचुरल प्लांट की तरह एक दूसरे से जुड़ जाएंगे।
ठीक है the two parts are such place ऐसे रख देंगे कि उनका वेस्कुलर टिश्यू जो उनके बीच में जो सेंटर में टिश्यू होते हैं स्टेम के सेंटर वाले टिश्यू वो एक दूसरे के साथ प्रॉपरली मिल जाएँगे और पूरे उन दो प्लांट्स के पार्ट्स को कैसे ग्रो करवाएँगे अब? एक ही प्लांट की तरह। तो इससे क्या हुआ? हमारे जो स्टॉक वाली जो अच्छे वाली क्वालिटी थी रूट वाली क्वालिटी वो आ गई प्लांट के अंदर और जो अच्छे फ्रूट उस प्लांट पे लग रहे थे, जहाँ से हम स्टेम लेके आए थे, अब हमारे प्लांट के ऊपर अच्छे फ्रूट्स लगेंगे। ठीक है? तो इसको हम कहते हैं ग्राफ्टिंग। अब आता है लेयरिंग। देखो, लेयरिंग पहले हम समझेंगे। आपके पास यहाँ ये प्लांट ग्रो हो गया, आपने इसका छोटा सा पोर्शन लिया और उसको बिना कट किए मिट्टी में दबा दिया, उसको लेयर कर दिया। कैसे? मिट्टी से। फिर उसमें नई रूट डेवलप हो जाएगी और फिर उसमें नया प्लांट आ जाएगा। जब नया प्लांट आ जाए और वो थोड़ा ग्रो हो जाए तो हम इसको यहाँ से कट कर सकते हैं। ठीक है, फिर ये अलग प्लांट हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा। तो in this method the branch of plant is bent down to touch the ground. इस मेथड में हमने ब्रांच, प्लांट की ब्रांच को बेंट कर दिया और ग्राउंड को टच करवा दिया। This branch is then covered with the soil और उस ब्रांच को सॉइल से कवर कर दिया। After some time root start growing. थोड़े टाइम के बाद वो जो स्टेम, वो जो स्टेम है उस सॉइल के अंदर क्या हो जाएगी, रूट डेवलप होनी स्टार्ट हो जाएगी। From the covered part which is then separated from original plant, और इस प्लांट को हम सेपरेट कर देंगे। मैंने बोला ना यहाँ से कट कर देंगे। सो, इस मेथड को हम बोलते हैं लेयरिंग, जहाँ पे हमने स्टेम के ऊपर सॉइल की लेयर लगा दी और हमारे पास नई रूट डेवलप हो गई। तो this method is used, इस मेथड को इसमें हम यूज करते हैं जैस्मिन का प्लांट लगाने में, क्रोटन का प्लांट लगाने में। एडवांटेज ऑफ वेजिटेटिव प्रोपेगेशन हम करेंगे, उसके बाद जो आगे का टॉपिक है फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। एडवांटेज अभी तक मतलब हमने इतना कुछ किया, मैंने साथ साथ सबके एडवांटेज भी आपको बताए कि हम ये सब क्यों कर रहे हैं। तो प्लांट दैट डू नॉट, जो प्लांट में सीड नहीं बनते हैं उनको हम कैसे ग्रो करेंगे? वो तो अगर सीड ही नहीं बनेंगे तो बीज कहाँ से लगाएँगे? तो वो सारे प्लांट्स वेजिटेटिव पार्ट से ही ग्रो करते हैं, जैसे potato, turmeric, ginger, onion. Okay.
वेजिटेटिव प्लांट्स वो हैं जल्दी ग्रो करते हैं क्योंकि उनको सीड नहीं बनाने होते हैं, इसीलिए। The plant reproduce by this method are exactly the same as the original plant. मतलब अगर आपने किसी पोटैटो को लिया है, अगर आपने उसी पोटैटो का नया पोटैटो मतलब उसको मिट्टी में लगा दिया, तो वैसा ही, वैसे ही सारे पोटैटो आने वाले हैं आपके पास, जैसा आपने पोटैटो लगाया है, कोई अलग पोटैटो नहीं आएगा। तो ये फार्मर्स के लिए हेल्पफुल है अगर उन्होंने एक बारी अच्छे गन्ने की खेती करी है, शुगर केन की, तो बार बार उसी शुगर केन को वो ग्रो करवाएँगे जिसमें ज़्यादा शुगर निकलेगी। These plant need less attention, इनको बहुत ज़्यादा ध्यान से रखने की ज़रूरत नहीं होती। हमें यही नहीं देखना कि फ्लावर अच्छे से आ गए हैं या नहीं, सीड बन रहे हैं या नहीं, ये सब देखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है एज कंपेयर टू रिप्रोडक्शन। ध्यान तो रखना पड़ता है, पर जो जिनमें फ्लावर्स वगैरह आते हैं, सीड बनते हैं, उनसे कम ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। तो ये ट्रैक योर प्रोग्रेस मैंने जो डिस्कस किया है वो सब अपनी नोटबुक में आप करेंगे, ठीक है। ये सारे मैंने आंसर आपको बता दिए, आप अपनी बुक्स, बुक्स में इसको लिख लेना और यहाँ तक अपना चैप्टर रीड कर लेना। कहाँ तक? Advantage of vegetative propagation. Okay, thank you.